सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका।
तो कैसे हैं आप लोग?
एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज दिखाने या बताने वाला हूं आपको, जिसे देखने के लिए शायद आप काफी एक्साइटेड हो और बहुत दिनों से काफी परेशान भी। और प्रॉब्लम यह है कि हमें हमारा whatsapp folder नहीं मिल रहा हमारे माई फाइल से।
हाँ, ये समस्या है रे।
तो वो कहाँ है, कैसे मिलेगी हमें, ढूंढ निकालेंगे आज इसी वीडियो में।
जा पूछ के।
So before starting the video let's play the intro. दोस्तों व्हाट्सएप का फोल्डर हाइड हो चुका है android 11 के कुछ अपडेट्स आने के बाद, because of some safety regulations. दोस्तों व्हाट्सएप एक ऐसा ऐप है जिसे कि हम डेली बेसिस पे सबसे ज्यादा यूज करते हैं, लेकिन फैक्ट ये है कि जब भी हम हमारे my files पे चलते हैं वहाँ पे पहले हमें हमारे स्टोरेज पर व्हाट्सएप का फोल्डर सबसे आखिर में दिख जाता था, लेकिन अब वो मिसिंग है, कहीं नहीं है व्हाट्सएप का फोल्डर। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि जरूरत क्या है उसकी, नहीं है तो नहीं है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि व्हाट्सएप का फोल्डर हमें चाहिए उसके काफी सारे रीजंस हैं। लाइक जो फाइल्स हम व्हाट्सएप से रिसीव करते हैं, जो भी डाउनलोड होते हैं वो व्हाट्सएप के फोल्डर में जाते हैं। उन्हें पर्सनली अपने फोल्डर्स में देखने के लिए, उनको कॉपी या मूव करने के लिए, ऑडियो वीडियो मीडिया डॉक्यूमेंट्स किसी को शेयर करने के लिए हमें वो पार्टिकुलर फाइल चाहिए होती है जो कि हमें सिर्फ whatsapp folder में ही मिलेगी। दूसरा पॉइंट, व्हाट्सएप के डेटाबेसेस को चेक करने के लिए, फाइल्स को डिलीट करने के लिए, जिससे कि हमारा स्टोरेज भी थोड़ा खुल के सांस ले सके। एक सबसे जरूरी बात जो कि आप व्हाट्सएप को छूते आपको पता लगेगी, व्हाट्सएप को लॉन्ग प्रेस कीजिए, ऐप इन्फो दिख रहा होगा, क्लिक कर दीजिए, से स्टोरेज निकाल लीजिए। यहाँ पे बताता हूँ आपको मेन बात। दोस्तों टोटल आप यहाँ पे देख सकते हैं 2.58 जीबी साइज हो चुका है व्हाट्सएप का। अब नॉर्मली जब आप उसे डाउनलोड करते हो तो हार्डली वो 50 से 60 एमबी का होगा, लेकिन इंस्टॉल करने के बाद यूज करते करते आप देख सकते हो कि उसका साइज कितना हो चुका है। आप करते क्या हो, कैच को क्लियर कर देते हो, उससे कितना क्लियर हुआ, सिर्फ 17 एमबी। इससे आपके व्हाट्सएप को कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन ढाई जीबी आपके स्टोरेज में काफी इफेक्ट कर सकती है, क्योंकि आप ही सोचो कि सिर्फ व्हाट्सएप का ढाई जीबी क्लियर डाटा कर दोगे तो आपका व्हाट्सएप का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। वो आपके लिए रिस्की हो सकता है। अगर आपने बैकअप नहीं रखा तो वो फिर से रिस्टोर नहीं होगा। इसके सॉल्यूशन के लिए भी आपका टोटल साइज कम करने के लिए या फिर यूजर डाटा कम करने के लिए हमें फोल्डर ढूंढना होगा। सो आइए देख लेते हैं कि कैसे हम ढूंढ सकते हैं व्हाट्सएप के फोल्डर को आपके फाइल स्टोरेजेस में, my files में। चलेंगे my files पर, ओपन कर लेंगे। यहाँ से आप इंटरनल स्टोरेज निकाल लीजिए। दोस्तों आपको बाहर कहीं भी whatsapp folder नहीं मिलेगा। सो नॉर्मली आपको यहाँ से android फोल्डर को ढूंढ लेना है। ओपन कर लीजिएगा। यहाँ से आप मीडिया पे क्लिक कीजिए, क्योंकि व्हाट्सएप सारा मीडिया का ही खेल है और वही जमते जमते आपके डेटा, यूजर डेटा को बढ़ाता है और आपके स्टोरेज को भी इफेक्ट करता है। फिर कॉम डॉट व्हाट्सएप पे आपको क्लिक करना है, सबका फोल्डर। अब यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेंगे, like voice notes, thumbnails, trash, backups, databases, media, सब कुछ जो भी आपने व्हाट्सएप पे अब तक किया है और वो भी जो फाइल्स आपने सेंड की है या फिर व्हाट्सएप से अपने किसी दोस्त से रिसीव किए हैं अपने फोन पर, जिन्हें आप देख सकते हैं। ट्रेस फाइल्स को, अनवांटेड फाइल्स को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं कहीं, मीडिया को, रिसीव्ड फाइल्स को चेक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और रही बात स्टोरेज खाली करने की, व्हाट्सएप का साइज डिक्रीज करने की, सो दोस्तों आप यहाँ से जितने ज्यादा चीजें डिलीट करते जाएंगे आपका व्हाट्सएप उतना ज्यादा हल्का होता जाएगा, डेटा भी। और लास्ट में व्हाट्सएप से रिलेटेड एक एडवांस टिप, जिससे कि आप व्हाट्सएप से मिनिमम 500 एमबी तो इजीली खाली कर पाओगे, जो बस बेकार में पड़े हुए हैं। दोस्तों आपको यहाँ से डेटा बेसिस पे क्लिक करना है। पांच फाइल्स है नाइन टू वन एमबी करके, तो इन्हें आप इजीली डिलीट कर सकते हैं। इससे आपको व्हाट्सएप पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। टाइम टू टाइम व्हाट्सएप का बैकअप लेते रहें, फिर आप डाटा क्लियर करो या फिर व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करो। आप जब भी व्हाट्सएप इंस्टॉल करोगे आपको रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा और सब कुछ आराम से रिस्टोर होगा। सो दोस्तों आशा करता हूँ आज इस वीडियो के बाद आप whatsapp folder को और नहीं ढूंढेंगे, क्योंकि मिल गई है आज।
Yeah, boy.
तो आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल, इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल रही होगी।
Too good.
मजा आया।
तो प्लीज एक लाइक कर दो, मुझे कमेंट में बताओ कैसी लगी, और प्लीज याद से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो देख लेते हो आप लोग, सब्सक्राइब नहीं करते हो यार, सो प्लीज डू सब्सक्राइब और बाकी शेयर करना वो सब आप देख लो। मिलते हैं फिर से नए एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।